फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को जो सुबह की लार होती है हमारी या बासी थूक जिसको हम बोलते हैं या दिन का भी जो थूक होता है, जो लार होती है, वो किस तरीके से हमारे शरीर में क्या-क्या फ़ायदे कर सकती है और किन चीज़ों में हम यूज़ कर सकते हैं और उसके पीछे क्या साइंटिफिक रीज़न है, ये सभी मैं आपको अभी बताने जा रही हूँ। तो देखिए, जब हम सोते रहते हैं तो हमारी बहुत सारी क्रियाएं बंद हो जाती है, बट हमारी क्योंकि श्वसन क्रिया चलती रहती है तो जो मुंह में लार सलाइवा जिसको बोलते हैं वो बनता रहता है और उसमें जो है प्रोटीन्स का जो नाइट में कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है। और जो ये डिफरेंट टाइप्स के प्रोटीन्स होते हैं वो देखिए हमारे अगर कोई घाव हो जाता है और इस तरीके का जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनके घाव बहुत अच्छी दवाइयों से भी ठीक नहीं होते हैं, वो घाव अगर आप बासी थूक लगाते हैं क्योंकि उसमें प्रोटीन का जो कंसंट्रेशन है वो बहुत हाई होता है। इसमें एक हिस्टेन वन नाम का जो प्रोटीन होता है वो इम्प्रूव करता है वुंड हीलिंग को। और देखिए दूसरा ये क्या करता है, इंक्रीज करता है आरबीसी, आपकी बॉडी में जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं वो बनने के लिए भी बहुत हेल्प करता है। और ये अच्छा, इसको मतलब इसको यूज़ करके हम कुछ अच्छा ट्रीटमेंट भी बना सकते हैं। इसको मेडिसिन्स वगैरह में इस बासी थूक को, लार्वा को यूज़ करके, लारा, लार को यूज़ करके और हम और अच्छे ट्रीटमेंट्स भी कर सकते हैं। देखिए जो ये हमारी बासी थूक होती है, लार जो होती है, इससे अगर हम रेगुलर आँखों में लगाते हैं तो धीरे-धीरे हमारी जो आई साइट है वो अच्छी हो जाती है और हमारे चश्मे उतर जाते हैं। मतलब हमारी आई साइट इतनी अच्छी हो जाएगी कि हमारे चश्मे उतर जाएंगे। और देखिए दूसरा क्या होता है कि अगर किसी के चेहरे पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं या आंखों के नीचे जो काले घेरे हैं तो उस पे आप जो है बासी थूक लगाइए तो आपके जो दाग धब्बे हैं और काले घेरे हैं वो भी धीरे-धीरे ठीक हो जाएंगे। देखिए पशु हमारे से ज़्यादा इस चीज़ को जानते हैं कि आपने देखा होगा कि उनके कहीं भी जो घाव कहीं हो जाता है, लग जाती है, तो उसको चाटना, वो अपनी थूक से उसको चाटना स्टार्ट कर देते हैं। तो वो चाटने में क्या करते, वो उस जगह पे अपना थूक जो है, बासी थूक जो होती है वो लगा देते हैं या लार जो है वो लगा देते हैं। आपने ये भी देखा होगा कि जब किसी न्यू बॉर्न बेबी का, एनिमल का बर्थ होता है तो वो पशु अपना क्या करता है, वो अपने बच्चे को जो है चाटने लग जाता है। तो ये इसमें क्योंकि बहुत जो ये थूक होता है इसमें बहुत सारे प्रोटीन्स होते हैं और एंटीसेप्टिक होते हैं और प्लस उससे कुछ तो ये है कि माँ जो है, मदर जो होती है, एनिमल मदर जो भी, जैसे एक काव है वो अपने बच्चे को चाटती है तो उससे उसका धीरे धीरे उसका बॉडी टेम्परेचर बाहर के एटमॉस्फेयर में मिक्स।
हो, इसके लिए वो रेगुलेट करने के लिए करती है। और दूसरा जो है कि उसकी जो बॉडी होती है बहुत नाजुक होती है, तो जो बाहर के एनवायरनमेंट में जैसे ही वो आता है तो बाहर के बैक्टीरिया उस पर बहुत जल्दी असर करते हैं। तो क्योंकि जो थूक होता है उसमें एंटीसेप्टिक का भी वर्क होता है, उसमें गंधक होती है और वो गंधक एज ए एंटीसेप्टिक, मतलब ये कहा है वाग्भट जी जो आयुर्वेद के बहुत बड़े राइटर रहे हैं, लेखक हुए हैं, बहुत सारी किताबें उन्होंने लिखी है। उन्होंने ये कहा है कि जो गंधक होती है, मतलब लार जो होती है, उसमें वो सारी चीज़ें लगभग पाई जाती है, कैल्शियम, सोडियम, मैग्नीशियम जो मिट्टी में होते हैं। तो देखिए इसको जो है एज ए एंटीसेप्टिक भी हम यूज़ कर सकते हैं। और जो सुबह की बासी थूक होती है उसमें हीलिंग पावर इसलिए सबसे ज़्यादा होती है। वैसे तो कोई किसी भी टाइम की अगर आप अपनी थूक लगाते हैं वुंड्स पे तो वो बहुत फ़ायदा करती है, बट जो बासी थूक होती है तो उसमें क्या होता है, जो प्रोटीन्स होते हैं डिफरेंट टाइप के, उसका कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है, क्योंकि पूरी रात वो प्रोसेसिंग करके और वो थूक हमारे मुंह में ही होती रहती है। क्योंकि दिन में तो जो है धीरे धीरे हम गिटकते रहते हैं तो थूक अंदर जाती रहती है, तो जो गंधक बनती है, जो प्रोटीन्स बनते हैं वो कम होते जाते हैं मुंह के अंदर। पर जब रात में होता है तो रात में क्या है, जो गंधक या जो प्रोटीन्स बनते हैं वो हमारे मुंह में ही, जो मुंह में जो लार रहती है उसी में रह जाते हैं और इसलिए उसमें बहुत हाई कंसंट्रेशन होता है। तो ये देखिए मैंने आपको मुंह की लार के फ़ायदे बताए थे। Thanks friends, इसी तरीके से मेरे वीडियोस देखते रहिए, बहुत जनरल सी चीज़ें जानने के लिए जो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा कर सकती है। और डायबिटिक पेशेंट्स के लिए तो वुंड हीलिंग के लिए सबसे बेस्ट है कि आप अपना जो है सुबह की बासी थूक आप यूज़ करिए। Thanks friends, thanks a lot.